कि देश को लोकतांत्रिक मूल्यों से जरा भी हटने नहीं देंगे, लोकतंत्र की रक्षा करेंगे और वंशवादी, परिवारवादी शक्तियों को देश की जनता नकार दें, देश की जनता का हम विश्वास जीतेंगे। और साथियों, अपने इस प्रयासों में हमें भारतीय जनता पार्टी में लोकतांत्रिक मूल्यों की जो मावजत की है, वो परंपरा है, जो मजबूत नींव है, उसको निरंतर मजबूत करते ही रहना है। साथियों, अटल जी के एक प्रसिद्ध कविता की पंक्तियां हैं। अटल जी ने लिखा था, काल के कपाल पे लिखता मिटाता हूं, गीत नया गाता हूं। ये अटल जी के व्यक्तित्व के साथ ही भाजपा की इतने वर्षों की तपस्या का सार भी है। साथियों, ये भाजपा है, ये ठहरा हुआ पानी नहीं है। भाजपा निरंतर प्रवाहमान है। हमने दल के रूप में खुद को लगातार इवॉल्व किया है। वंशवाद, परिवारवाद के कीचड़ में भी हमने कमल को खिलाया है, जो लोकतंत्र की मूलभूत पंखुड़ियों को प्रकाशित करता है। साथियों, नई चुनौतियों के साथ अपनी नीति, रणनीति हम निरंतर, जब भी जरूरत पड़ी, देश हित को आवश्यक मान करके हम आधुनिकता की ओर आगे बढ़ते रहे। और आज भाजपा ने सिर्फ नूतन को ही नहीं अपनाया, बल्कि पुरातन से निकले संस्कारों को भी उतना ही सम्मान दिया है। हमने अपने पूर्वजों की ज्ञान शक्ति पर भरोसा किया है। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूं। हम सब जानते हैं कि पूज्य महात्मा गांधी, पूज्य बापू आजाद भारत में स्वावलंबन आधारित नीतियों को देखना चाहते थे, लेकिन दशकों तक सिर्फ गांधी जी का नाम ही लिया गया, काम बिल्कुल करने कर उनके विजन के विपरीत किया गया। वो देश में स्वावलंबन चाहते थे, लेकिन भारत को पॉलिसी से लेकर प्रैक्टिस तक विदेशों पर निर्भर बना दिया गया। अब आज देश देख रहा है कि भाजपा सरकारों के समय स्थितियां कैसी तेजी से बदल रही है। आज देश आत्मनिर्भरता के रास्ते पर चल पड़ा है। आज हर भारतीय लोकल के लिए वोकल हो रहा है।